चीला चाट चीला चाट बनाने की विधी तीन से चार घंटे तक भिगोए हुए मून दाल ले ले एक मिक्सी जार में इसके बाद उसी तरह चनादाल और उड़त दाल और हरिमेच का पेस्ट, हल्दी और जीरा भी मिलाकर इसका बारिक पेस्ट बना ले इसके बाद अब चाट के लिए एक बॉल में उबाले हुए चनादाल उबाले हुए आलू के टुकडे, अंकुरे दाल या स्प्राउट्स, टमाटर बारीक लंबे कटे हुए इसके बाद प्यास, हरा धनिया, हरी मिर्च, लाल मिर्च पाउडर, हरी तीखी चट्नी, हरे धनिया और पुदीना की, खजोर की मीठी चट्नी, चाट मसाला, नीमू का रस, दही डाल कर इसे एक तरफ रख ले अब एक दूसरे बाउल में ग्राइन किया हुआ मसाला और नमक डाल कर एक बार अच्छे से मिला ले इसके बाद अब छीला बनाने के लिए चूले पर तवा रख कर उसे गर्म होने के बाद इस पर एक बड़े चमत से ऐसे मिश्रन डाल कर धीरे धीरे आराम से फैलाते हुए थोड़ा बड़ा कर ले अब थोड़ा तेल डाले उपर से जब यह थोड़ा पक जाए इस पर तैयार किया हुआ सलाद रख कर उपर से कैबेज या लच्यूस के टुकडे रखें और इस तरह मोड कर एक प्लेट में इसे निकाल ले बस तैयार है आपका हल्दी और टेस्टी छीला चाट तैयार है इसे निकाल भुकडे इस पर लेज़ार है रखें झाला मोड.